जेम्स गन के न्यू डी सी यू के फ्लैश का ट्रेलर, Superior iron man का कंफर्मेशन और ant Man के पोस्ट क्रेडिट सीन्स, इन सब के बारे में हम आज बात करने वाले हैं अपने इस आरपी न्यूज़ वर्स के एपिसोड में। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली खबर से, जो कि आ रही है Deadpool थ्री से। तो पैट्रिक स्टुअर्ट ए के ए हमारे प्रोफेसर एक्स, तो जब उनसे किसी ने पूछा कि वो प्रोफेसर एक्स के लिए Deadpool थ्री के अंदर रिटर्न करेंगे या नहीं, तो उन्होंने साफ साफ ये कह दिया कि he is been told to stand by, यानी कि उन्हें शायद चुप रहने के लिए कहा गया है। तो शायद चांसेस बहुत कम हैं या शायद हैं कि हमें Deadpool थ्री के अंदर इनका एक प्रॉपर कैमियो देखने मिल सकता है या इनकी एक प्रॉपर स्क्रीन टाइम हमें इनको देखने मिल सकता है। लेकिन देखते हैं पिक्चर में क्या होता है, क्योंकि काफ़ी कुछ हो सकता है। Deadpool थ्री की एक रीसेंट अपडेट तो ये भी थी कि Deadpool थ्री कैंग डायनेस्टी तक लीड करेगी, यानी कि वहीं से Deadpool थ्री की मूवी से हमें मल्टीवर्स का ब्रेकिंग पॉइंट देखने मिलेगा, यानी कि वहीं से हमें Deadpool थ्री से ही हमें मल्टीवर्स को ब्रेक करने का मौका मिलेगा, यानी कि शायद वहीं से मल्टीवर्स की एंडिंग शुरू हो सकती है। तो देखते हैं क्या होता है, कैसे होता है पूरे पिक्चर में। बढ़ते हैं अब अगली खबर की तरफ। स्टीवन ब्रोसार्ड जो कि marvel के प्रोड्यूसर है, तो उन्होंने ये कहा है कि marvel स्टूडियोज़ के अंदर इस वक्त यंग एवेंजर्स के प्रोजेक्ट की कोई भी अपडेट नहीं हो रही है, कुछ भी वो लोग उस पर काम नहीं कर रहे हैं। तो हमें ये उम्मीद भी लगाना छोड़ना चाहिए कि यंग एवेंजर्स का काम फ़िलहाल इस वक्त marvel स्टूडियोज़ के अंदर हो रहा है। और साथ ही साथ ये भी क्लेरिफिकेशन मिल गया कि इस वक्त marvel यंग एवेंजर्स पे फोकस नहीं कर रहा है, वो अपने आप को ठीक करने में फोकस कर रहा है और साथ ही साथ फेज़ फाइव और सिक्स को प्रॉपर सेटअप करने में ध्यान दे रहा है। तो भाई अब अगली खबर भी यही आ रही है Deadpool थ्री से ही कि अपने लोगन चचा यानी कि अपने wolverine भैया ने इंस्टाग्राम पे ये फोटो डाल के खुद को ये कहा कि he is forty six, I am older but it's not a competition. तो बंदा फुल रिटर्न के मूड में है, पूरी बॉडी वॉडी बना रहा है, वही नसें निकाल रहा है। तो ये चीज़ देखने में बहुत मज़ा आने वाली है, इसके प्रिपरेशन एक्सेट्रा सारी चीज़ें। Deadpool थ्री का यार मैं भी पर्सनली वेट कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा। आप कमेंट सेक्शन में बताना कि आप Deadpool थ्री के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हो। तो अब बढ़ते हैं यार अगली खबर की तरफ, जो कि है स्पाइडरमैन नोआर के लाइव एक्शन सीरीज़ को लेके। तो रिसेंटली अमेजॉन प्राइम ने ये चीज़ अनाउंसमेंट की कि वो एक लाइव एक्शन सीरीज़ की प्रिपरेशन के लिए कर रहे हैं, जो कि बेस्ड होगी स्पाइडरमैन नोआर पे, और वो टाइम उस टाइम का होगा, यानी कि ब्लैक एंड वाइट टाइम्स का होगा, नाइनटीन थर्टीज़ की न्यूयॉर्क सिटी का होगा। और देखो स्पाइडरमैन नोआर को हम लोग ने इन मूवीज़ में देख लिया है और इसके ऊपर एक प्रॉपर डेडिकेटेड सीरीज़ आना भी बहुत बड़ी बात है। और ये अगर अमेजॉन प्राइम पे रहेगी तो यार ये बहुत ही बड़ी बात होने वाली है, क्योंकि अमेजॉन प्राइम बहुत हरामी चीज़ है। साला the boys निकाल दिया उसमें ऐसे ऐसे सीन्स, तो यार इसमें भी एकदम खुला है, लोग एकदम आर रेटेड बनाएंगे, कैसे करेंगे क्या करेंगे वो तो देखने में मज़ा आने वाला है। लेकिन ये अपडेट सुन के तो यार मैं खुश हो गया था बहुत सीरियसली, क्योंकि इस कैरेक्टर के बारे में भी मुझे पर्सनली काफ़ी जानना था, इसकी डार्क साइड क्या है, ये क्या करता है, इसके ऊपर एक प्रॉपर लाइव एक्शन सीरीज़ देखने का अलग ही मज़ा आने वाला है। तो आप कमेंट्स में बताओ आप इसके लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हो। तो बढ़ते हैं भाई अगली खबर की तरफ, जो कि है Captain America New World Order के लिए। तो सैम विल्सन की comic love interest Lyla Trailer, शायद रिपोर्टिवली उनका एक प्रॉपर सीन होंगे या फिर उनके एक प्रॉपर अपीयरेंस होगी Captain America New World Order में। तो एक रिपोर्ट आ रही है, कंफर्मेशन नहीं है, एक रूमर ही है, लेकिन अगर ये आए तो देखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। और यार इनका रोल प्ले कर सकती हैं, अब देखो इनका नाम मुझे पढ़ने को ही नहीं आ रहा है, उसके लिए माफ़ करना। तो यार अब अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं जो कि शायद अब तक की सबसे बड़ी खबर है, मतलब आज के डेट की सबसे बड़ी खबर है। तो जेम्स गन की न्यू डी सी के फ्लैश का ट्रेलर आज साढ़े छः बजे आने वाला है, तो उसके लिए प्रिपेयर रहना, सारी कमर कस लेना, पूरा डेटा रिचार्ज कर लेना। आज हम लोग साढ़े छः बजे फ्लैश का ट्रेलर देखेंगे और साथ ही साथ मैं अगले दिन इसका एक प्रॉपर ब्रेकडाउन भी कर दूंगा, तो उसकी आप चिंता मत करो। स्टे ट्यून, हम लोग साथ में रहेंगे और इस चीज़ को देखेंगे भी और समझेंगे भी और आगे काफ़ी बात करेंगे फ्लैश के ऊपर कि वो क्या कर सकता है क्या नहीं, और ट्रेलर का एक मिनी ब्रेकडाउन भी करेंगे। तो यार अब अगली खबर ये आ रही है कि जॉनथन मेजर्स जो कि हमारे कैंग the conqueror है, वो चाहते हैं कि भाई आयरन मैन और कैंग की एक छोटी सी कन्वर्सेशन हो इन फ्यूचर के लिए, यानी कि इन फ्यूचर के एवेंजर्स की मूवी में या कैंग डायनेस्टी में। अब देखो रूमर्स तो ऐसे बहुत सारे आ रहे हैं कि अपने आर डी जे का रिटर्न होने वाला है as Iron Man Secret Wars में या कैंग डायनेस्टी में, होगा नहीं होगा इस चीज़ के तो पूरा कोई कंफर्मेशन दे ही नहीं रहा है, लेकिन इतना तो है कि कई सारे लोग चाहते हैं, ऑलमोस्ट सभी चाहते हैं कि अपने आर डी जे का रिटर्न एज आयरन मैन हो। अब वो सीक्रेट वॉर्स में एक छोटे से सीन के लिए भी होगा तो हमारा खुद दिल खुश हो जाएगा, लेकिन क्या है कैसा है वो हमें इन फ्यूचर ही पता चलेगा। लेकिन जॉनथन मेजर्स की तो यही एक इच्छा है कि वन ऑन वन थोड़ा सा आयरन मैन और कैंग के बीच में कन्वर्सेशन हो, थोड़ी लड़ाई हो, देखने में मज़ा आने वाला है पब्लिक को ये सारी चीज़ें, और यही सब देखने में हम लोग को बहुत मज़ा आएगा शायद सीक्रेट वॉर्स में या फिर कैंग डायनेस्टी में। तो देखते हैं, होप फॉर the best. अब बढ़ते हैं यार अगली खबर की तरफ जो कि आ रही है आयरन मैन से ही, यानी कि अपने इल्यूमिनाटी के एट थ्री एट अर्थ के आयरन मैन से, यानी कि अपने Superior iron man से। तो देखो इस चीज़ का कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन एक चीज़ कंफर्म की जा चुकी है, वो ये कि जो ये कुर्सी खाली थी वो किस की थी, यानी कि एट थ्री एट के आयरन मैन वेरिएंट की थी। अभी देखो इस रूमर में ये चीज़ कही गई है कि एट थ्री एट का एक एवेंजर्स का यानी कि इल्यूमिनाटी का मेंबर जिंदा है। अब देखो कुछ लोग कमेंट सेक्शन में ये बोलेंगे कि यार हर टीम में से, हर डिफरेंट काइंड्स ऑफ टीम में से सिर्फ एक ही मेंबर अलाउड है इल्यूमिनाटी के अंदर, और एवेंजर्स से हमारी शैरल कार्टर यानी कि हमारी कैप्टन अमेरिका उस यूनिवर्स की वहाँ पे प्रेजेंट थी। तो देखो अब इसमें ये कहा गया है कि एक मेंबर अलाइव है, तो शायद शायद ये चांसेस हैं, ये कंफर्मेशन नहीं है, शायद ये चांसेस है कि उस यूनिवर्स के आयरन मैन को कुछ ना कुछ हो गया रहेगा, जिसके बाद एवेंजर्स से एक बंदी आई रहेगी जो कि हमारी कैप्टन अमेरिका रहेगी वो इस सीट पर बैठने के लिए। तो मे बी शायद चांसेस हैं कि वहाँ का जो उस यूनिवर्स का जो आयरन मैन है, जो कि Superior iron man है, वो ज़िंदा है और वो शायद हमें सीक्रेट वॉर्स में देखने भी मिल सकता है। तो इस चीज़ का कोई कंफर्मेशन नहीं है, ये एक बड़ा रूमर ही है, लेकिन मैं आपको फिर भी ये चीज़ सोचा कि बता ही दूँ। अब बढ़ते हैं यार अगली खबर की तरफ जो कि आ रही है ant Man से। अब देखो ant Man में ना इस चीज़ का कंफर्मेशन हो गया है कि ant Man में दो पोस्ट क्रेडिट सीन होंगे, तो एंड में यार तुम लोग थिएटर छोड़ के भाग नहीं जाना। ant Man के अंदर दो पोस्ट क्रेडिट सीन होंगे जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होंगे और काफ़ी कुछ इन फ्यूचर के लिए भी इंडिकेट करेंगे। और साथ ही साथ पिक्चर के जो अर्लियर रिव्यूज़ हो चुके हैं उनमें पब्लिक ने पिक्चर को बहुत ज़्यादा पसंद किया है। उन्होंने कहा है कि ये पूरा कॉम्प्लेक्स है, इसमें बहुत कुछ है, बहुत कुछ होने वाला है और काफ़ी कुछ हमें देखने भी मिल सकता है। कौन मरेगा क्या मरेगा वो तो हमें पिक्चर देखने के बाद ही पता चलेगा, उसके ऊपर कुछ आज डिबेट करते हैं नहीं। तो आज के लिए बस भाई इतना ही करते हैं। इस हफ्ते में यही बड़ी बड़ी खबरें आई थी जो कि मैंने आपको इन डिटेल सारी बता दी हैं। अगर आप लोग को अच्छी लगी तो यार वीडियो को एंजॉय करते रहो और फ्यूचर की वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहिए।